वोस्ट आप गाइज वी आर बैक विद ब्राइंड न्यू एपिशोड अफ पब्जी मोबाइल एंड गाइज आज की वीडियो में बताने चाहरा हूं कि आज पब्जी ने ओफिशली कन्फरम कर दिया है कि चोकर और हारले क्वीन पब्जी के अंदर आने वाले क्योंकि पब अपने दो क्रेक्टर देगी हारले क्वीन और जोकर को जो की मिरमार मैप में उपलब्ध होंगे सिर्फ मिरमार मैप के लिए होंगे क्योंकि मिरमार में एक जेल है जहाँ पर हारले क्वीन बंद होती है वहाँ पर जोकर अपने दोस्तों के साथ आता है और हारले क्वीन को जाता हैkiej-व पुलिश वाले कोपस हैं वह इन्हें है जेल चोड़ने से रोपने की कोशिश करते हैं लेकिन जोकर और हारले कुछ जेल तोड़कर भाग जाते हैं ट्रेलर के अंदर यह सब होता है गाइस और अगर आप ट्रेलर अभी तक नहीं देगा है तो चिंता मत कीजिए डिस्कृप्षिन के अंदर एक लिंक है महाँ पर जाकर आप ट्रेलर को देख सकते हैं ट्रेलर वन मेंट 27 सेकंड का है यह अफिसली पबजी ने अपलोड किया था अपने अपलोड की थी अपने इस्टाग्राम अकाउंट पर अगर आपने को नहीं देखे तो आप देख सकते हैं जैसे क्या आप पबजी ने अपलोड की थी तो गाई इससे कंफर्म होता है कि यह दोनों कर्यक्टर पबजी के अंदर आने वाले हैं और गाई मुझे लग रहा है कि यह दोनों एक तरफ होंगे और सारे प्लेयर्स एक तरफ होंगों क्योंकि जब भी जैसा कि फोटनाइट में हुआ थैनोस एक तरफ था प्लेयर्स सारे एक तरफ थे प्लेयर्स थैनोस को मारते थे और उसका हाथ लेकर जिसमें पांच पत्थर होते थे उसका यूज़ करकर अनदर प्लेयर को खतम करने की कोशिश करते थे तो वैसा ही इसमें होने वाला गाईज पहले तो इन दोनों को किल क करने के बाद इनके पास कुछ special abilities होंगी उनके द्वारा हम खेल को आगे बढ़ा सकते हैं मतलब की उस ability को लेकर हम another player को मार सकते हैं limited time के लिए जो की one minute या फिर two minute या फिर limited power होगी उसकी अगर वो उस power के खतम होने के बाद वो ability खतम हो जाएगी और हम फिर से वैसे player में सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकन पर भी क्लिक करे थैंक्स वर वाचिंग वीज आउट